Hey everyone, आज का हमारा word है Zero R Zero R के बारे में जानना है ये क्या होता है और इसको कभी उस किया जाता है तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं आखे रही है क्या और Indian Parliament में इसका क्या importance है ओके तो देखते हैं Basically ये वो time होता है जब कोई military activity को plan किया गया है यानि इस time पे वो activity start होगी ये इसका basic meaning होता है लेकिन जब इसको parliament में use करते हैं तो इसका meaning कुछ different होता है बात वही होती है कि कुछ शुरू होना है तो अब शुरू क्या होना है और कब होना है तो देखे, parliament में इसको क्या समझा जाता है जो दिन के 12 बचते हैं बारह बजे तब उससे बोला जाता है zero hour I hope आपको zero hour clear हुआ होगा और इसमें कोई doubt नहीं होगा आप इसको use भी कर सकते हो जैसा कि इसमें मैंने आपको बताया हुआ है उस तरीके से और फिर मिलते हैं एक next video में Okay then, thank you